नमस्कार मेमेगा, शुबरेसीपी में आप सबिका स्वागत है आज हम टमाटर की करी कैसे बनाते हैं? वो देखने वाले हैं, बहुत ही लाजवाब है थी चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है उतनी ही बनाने में बहुत आसान है आप इसे सूप की तरह भी पी सकते हैं इतनी लाजवाब है यह इस टमाटर की करी यह विले स्टाइल कैसे बनाते हैं यह मैं आपको बताने वाली हूँ यह किसी अच्छी लग रही है ना इसमें हम लोग ने कलर का यूज किया है ना ही कुछ चलो बनाने के लिए शुरू करते ही यह टमाटर की करी तो तो टमाटर की करी बनाने के लिए यह मैंने एक बाव लिया है उसमें हम लोग एक कप एक स्पून धनिया डालेंगे सुका हुआ धनिया और इसमें चार लाल हरी सुक्की मिर्चे और इसे दो कर आधा गंटा या एक गंटा भीगो के रखेंगे आपके पास अगर टाइम ना हो तो अब इसमें थोड़ा गरम पानी डाल के दस मिनिट भीगोएंगे तो लाल मेच और धनिया अच्छी तरह से भीग जाएगा अभी इसे दो लिया है मैंने इसमें पानी डाल के मैं आधा गंटा भीगोखने के लिए रख दूंगी इससे ढखकर हम भीगोने रख देंगे अब यह लाल मिर्च भीग रही है तब तक हम टामाटर ले लेते हैं इसे उबा लेंगे तो यहां पर मैंने ऐसे लाल छे टामाटर लिए है दिखें और इसे इसे बीच में से पूरा नहीं बस इतना ऐसे आधा कट करना है हमें इस तरह से ताकि कट करने से छिलकी आसानी से निकल जाते हैं छिलका निकलने में बहुत आसान होता है इसके लिए हम लोग इस तरह से कट कर लेंगे अभी टामाटर तो सब ही कट करके हो गए है मैंने यहां कड़ाई में प पाने अच्छी से ूबल गया है एसमें हम लोग ट्रमाटर डालेंगे कि अच्छी तरहां लेंगे उसका छिलका निकालने तक अगर आप छिलक्या की साथ पीसेंगे तो धोका्ट गयार थोड़ा ठाड़ी फट हो घंची करणा लगेंगे reference ने क्षाब में निकाल के निकाल लेंगे पानी हमिने करी में यूज करना है इस तो इसे फेके नहीं तो लिया है अब इसमें हम लोग डालेंगे गिला नारियल जी लानारियल मैंने कद्वखस करके लिया है लसन और एक छोटा सा प्याज加 लिया है मैंने कट करके पीसे इस सब को हमें एक दम बार फाइन पीसना है पानी इसमें हम थोड़ा सा ही डालेंगे और हम लोग डालेंगे लाल मिर्च और धनिया जिससे भीगो से रिखा था कि इस अब को एड़ करें एकदम फाइन पीसना है याद रखे धनिया और मिर्च को भीगो ना है ने तो पीसेंगे नहीं इसमें थोड़ा सा ही पानी आड़ करेंगे जो टमाटर का हुबला हुआ पानी है वो भी एक दम फाइन पीस लेंगे मेरी दिखाई हुई रेसिपी आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को लाइक्स कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलीगा देखें कितनी फाइन पेस्ट बनके रेडी हो गई है अभी हम लोग इससे तड़का लगाएंगे तड़का लगाने के लिए मैंने कड़ाई रखी उसमें हम लोग ऑईल लेंगी दो चमच इतना मैंने ऑईल लिया है यह रिफाइंड ऑईल है इससे अच्छी तरह से गरम होने देंगे और तीन मेनी चिल्के के साथ लसन लिया है इसे थोड़ा सा क्रश करके हम लोग डालेंगे तो उसका लसन का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है करी में इसमें हाप टी एसपी हम लोगे राई डालेंगे राई अच्छी से तड़कने के बाद ही हम लोग जीरा डा भी इसमें हम लोग करी पत्ता डालेंगे आठ से दस करी पत्ता डालेंगे करी पत्ते को भी अच्छ से भून लेंगे करी पत्ता भी भून गया है तक अभी हम लोग इसमें हाप टीएस पी डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर या काश्मेरी मिर्ची पाउडर डाली इससे कलर भी बहुत पढ़िया आता है और टेस भी जान रखिए अगर आपको ज्यादा तिका पसंद है ता आप ज्यादा लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते है इसे कितना अच्छा कलर अभी से आया है बस अच्छी तरह से लो मिर्ची प्लेम पर हमें इससे भूलना है कि इसमें हाप टीएस पी हम लोग फंद्रे पाउडर डालेंगे अच्छी से मिक्स कर लेंगे मसाला में अच्छी तरह से भूलना है और इनमें आके लस्तन और प्य पानी आड़ करेंगे अच्छी से भून गई है इसमें पानी आड़ करेंगे मिकसर जार में थोड़ा टमाटर का जो पानी लिया पचा था वह हम लोग डाल के प्रवी ग्रेवी का पानी एड़्जेस्ट कर लेंगे करी का अब को जितना पतला या ठीक बनाने हैं उससे सब से पानी एड़ करिये इसे सब से कम से कम चाल से पाच लोगों को यह करी आराम से पूश जाती है कि एक इतनी गाड़ी ऐसे करी बनके रेडी हो गई है बहुत ट्रेस्टी लगते हैं चावल के साथ खाने में तो बहुत ही ला जवाब अभी इसमें हम लोग ट्रेस्ट के अनुसार नमग डालेंगे इसे अच्छे से उबाल आने तक हमें पकाना है पाच मिन तक अच्छे से उबालना है तक पूरा ग्रेवी हम अनुका अच्छे से रेडी हो जाए तो इसका थोड़ा करणवा फ्लेवर आता है इसके लिए अच्छे से उबाल कर छिलका निकाल के ही अमें करी बनानी है उससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है इसे ही आसान आसान रेसिपी में आपके लिए लेकर आऊंगी मेरे चैनल को कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा और आप फ्रेंड सरकल में भी शेयर कर सकते हैं वे उपर से थोड़ा सा धनिया एक दो मिनिट और उबालेंगे इसे हम लोग अच्छे से और पनानी में यह टो कि करी हमारे हो गई है अभी घ्यास का फ्लेम करते हैं बन उससे थंड़ा हो गई है बहुत भी बड़िया ऐसी करी है टो माटर की कड़ी आप ज़रूर बनाई और मुझे बताईए कमेंट्स में आपको यह कैसी लगी धन्यवाद